नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily One-liners for exams 30 July 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला 24 M H sixty Romeo helicopters. देखिए, कल आपने सुना होगा I N S Vikrant handover हुआ है इंडियन नेवी के लिए। इंडियन नेवी के पास अभी दो एयरक्राफ्ट कैरियर है, एक I N S Vikramaditya जो हम रशिया से प्रोक्योर किए थे और I N S Vikrant जो हमने इंडिजिनियसली डेवलप किया है, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड डेवलप किया था I N S Vikrant. वैसे इंडियन नेवी का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर का नाम भी I N S Vikrant था, ठीक है, ये बात आपको पता होगा। वैसे I N S Vikrant से रिगार्डिंग एक डिटेल्ड वीडियो चैनल पे अवेलेबल है दोस्तों, आप Harshit Dwivedi नाम के साथ सर्च कीजिएगा। तो अभी इंडियन नेवी को दो M H sixty Romeo anti submarine warfare helicopters भी मिला है। बेसिकली हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से 24 M H sixty Romeo helicopters खरीदने वाला है। 2025 तक पूरे 24 डिलीवर हो जाएगा, उसमें से दो अभी आया है दोस्तों, ठीक है। तो ये जो एयरक्राफ्ट है basically M H sixty Romeo helicopter है, ये I N S Vikrant और I N S Vikramaditya से ऑपरेट कर पाएंगे, ठीक है। नाउ इस हेलीकॉप्टर का नाम है, जैसे मैंने बोला, रोमियो। ये मैन्युफैक्चर करता है US major Lockheed Martin. Lockheed Martin के बारे में आपने सुना होगा, one of the most advanced aircraft या फिर डिफेंस इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स है लॉकहीड मार्टिन। सो ये जो रोमियो हेलीकॉप्टर है ऑल वेदर व्हीकल है, मतलब कोई भी वेदर में ये ऑपरेट कर पाएगा और मल्टीपल मिशंस को भी सपोर्ट करेंगे। तो इंडिया 24 रोमियो हेलीकॉप्टर्स ऑर्डर किया है, जैसे मैंने बोला, under the foreign military sales from US government in 2020। तो बेसिकली यूएस गवर्नमेंट का एक पॉलिसी है फॉरेन मिलिट्री सेल्स, दूसरे कंट्री को बेसिकली डिफेंस रिलेटेड जो एयरक्राफ्ट वगैरह बेचने का एक पॉलिसी उनका फॉरेन मिलिट्री सेल्स, तो उसी के अंडर इंडिया 24 हेलीकॉप्टर्स ऑर्डर किया है, ठीक है। नाउ ये जो पर्टिकुलर रोमियो हेलीकॉप्टर है एम एच सिक्सटी रोमियो, ये इसमें कई कई सारे ऐसे इक्विपमेंट्स है दोस्तों, ऐसे सिस्टम्स है जो केवल इंडियन नेवी के लिए लॉकहीड मार्टिन डेवलप किया है, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। वैसे इंडियन नेवी के पास अभी के हिसाब से एंटी सबमरीन ऑपरेशंस के लिए पी एट आई एयरक्राफ्ट है, one of the advanced aircraft है दोस्तों, जो हमने यूएसए खरीदा था। वैसे पी एट आई एयरक्राफ्ट का मैन्युफैक्चरर है बोइंग, बोइंग के बारे में तो आपने सुना होगा। तो पी एट आई एयरक्राफ्ट प्लस ये जो M H sixty Romeo helicopters है, ये हमें चाइना का जो इंक्रीजिंग डोमिनेंस है उसे काउंटर करने के लिए हेल्प करेंगे। वैसे रोमियो हेलीकॉप्टर रिप्लेस करेंगे ब्रिटिश बिल्ट सीकिंग हेलीकॉप्टर्स को। अभी तक सीकिंग हेलीकॉप्टर्स इंडियन नेवी में ऑपरेशनल था, anti submarine operation Sea King helicopter से हम करते थे। वैसे सीकिंग हेलीकॉप्टर्स अब डिकमीशन हुआ है, इसी को रिप्लेस करेंगे M H sixty Romeo helicopters. वैसे सीकिंग हेलीकॉप्टर में मैंने खुद काम किया है दोस्तों जब मैं नेवी में था। So the Romeo choppers also have anti-surface warfare capabilities, which means they will be capable of detecting surface threats and taking action against enemy ships too. Surface से जो थ्रेट आएंगे उसे भी ये काउंटर कर पाएंगे, साथ-साथ में एनिमी शिप्स के अगेंस्ट एक्शन लेने के लिए भी M H sixty Romeo helicopters काम आएंगे। वैसे I N S Vikrant के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स लिखा है।
हमारा सेकंड एयरक्राफ्ट कैरियर है 262 मीटर्स लॉन्ग है दोस्तों एंड फुल डिस्प्लेसमेंट है 45,000 टन्स का। विक्रांत का टोटल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है दोस्तों 20,000 crore and it has been built through three phases of cooperation between Ministry of Defence and Cochin Shipyard. ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड जो कोची केरला में है, उन्होंने ही आईएनएस विक्रांत का मैन्युफैक्चरिंग किया है। Vikrant will be capable of operating an air wing consisting of 30 aircraft, मतलब उस एयरक्राफ्ट कैरियर से 30 एयरक्राफ्ट ऑपरेट कर सकता है। अगला है internet in India report 2022। The Internet and Mobile Association of India, जिसे आई ए एम ए आई बोलते हैं, इन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज किया है टाइटल्ड इंटरनेट इन इंडिया। इस रिपोर्ट के हिसाब से about 346 million Indians practices online transactions including digital payments and e-commerce. देखिए आजकल सब चीज़ ऑनलाइन होता है दोस्तों, तो about 346 million Indians online transactions करते हैं, ई कॉमर्स एक्टिविटीज करते हैं। तो इंडिया यूनाइटेड स्टेट्स को आउटनंबर किया है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में 331 मिलियन लोग डिजिटल ट्रांजैक्शंस करते हैं, वेरास इंडिया में 346 है। ऑब्वियसली बात है दोस्तों, इंडिया में पॉपुलेशन ज़्यादा है, इसी वजह से ये ज़्यादा है। तो रिपोर्ट के हिसाब से कोविड नाइनटीन पैंडेमिक की वजह से 51% इंक्रीज देखने को मिला है दोस्तों डिजिटल ट्रांजैक्शंस में। 2019 में केवल 230 मिलियन पीपल डिजिटल ट्रांजैक्शंस करते थे, अब जाके ये इंक्रीज हुआ है, बेसिकली 51% का इंक्रीज हुआ है। अगर आप ब्रेकडाउन देखोगे, मेल इंटरनेट यूजर्स ज्यादा है फीमेल इंटरनेट यूजर्स से, रूरल एरियाज में भी अर्बन एरियाज में भी, ठीक है। Now apart from that, the usage of OTT platforms is more in rural India. Rural India में OTT platforms का यूसेज बहुत ज्यादा है दोस्तों। इसके अलावा ऑनलाइन गेमिंग होता है, डिजिटल पेमेंट्स, ई कॉमर्स, ये सब इंटरनेट एक्टिविटीज में कंट्रीब्यूट करते हैं। करंटली इंडिया में 692 मिलियन एक्टिव इंटरनेट यूसेज है दोस्तों। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। आपसे अगर इंटरनेट इन इंडिया से रिलेटेड कोई मेंस के एग्जाम में एग्जामिनेशन पूछे तो ये सब आपको लिखना है, और आपको ये भी लिखना होगा as per the Internet and Mobile Association of India Internet in India report ऐसा ऐसा है करके, ठीक है, तब आपको ज्यादा मार्क्स मिलेगा, ठीक है। तो ये सब आप अपने नोट्स में इंकॉर्पोरेट कीजिएगा, ये सब इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं। And out of them 351 million are from rural areas and 341 are from urban areas. देखिए नहीं इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, रूरल एरियाज में ज्यादा एक्टिव इंटरनेट यूसेज है देन अर्बन एरियाज, ठीक है। 351 वर्सेस 341, वैसे ज्यादा डिफरेंस नहीं है, फिर भी ज्यादा रूरल एरियाज में से है। अब आई ए एम ए आई के बारे में एक not for profit industry body है दोस्तों, और it has been registered under the Societies Registration Act of 1860, ठीक है। और रिसेंटली एक न्यूज आया था, Internet and Mobile Association of India Sanjay Gupta जो vice president and managing director है गूगल इंडिया का, इनको as the chairman of the industry body elect किया था फॉर द पीरियड ऑफ 2021 टू 2023। ये भी आप ध्यान दीजिएगा, वन लाइन में आप, वन लाइन में आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है। अगला है digital payments index of Reserve Bank of India. Reserve Bank of India digital payments index rose to 349.30 in March 2022। देखिए डिजिटल पेमेंट इंडेक्स मतलब क्या होता है, बेसिकली इंडिया के अंदर कितना डिजिटल पेमेंट्स हो रहा है उसके बारे में एक डाटा आपको मिल जाएगा। तो इंडिया में सबसे ज़्यादा डिजिटल पेमेंट्स तो यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस या फिर यूपीआई के थ्रू होता है, ये बात आपको पता होगा। इससे पहले भी एक न्यूज़ में मैंने आपको ये बोला था। वैसे मार्च 2021 में इंडेक्स 270.59 था, अब इंक्रीज हुआ है 349.30 तक। ठीक है, ये जो डिजिटल पेमेंट्स इंडेक्स है इसका बेस ईयर है मार्च 2018। बेस ईयर का मतलब क्या होता है? मतलब मार्च 2018 में जो इंडेक्स था उसी से कंपेयर करेंगे। मान लीजिए मार्च 2018 में इंडेक्स 100 था, मान लीजिए मार्च 2021 में इंडेक्स पहुंच गया 300, तो 100 से 300 तक कितना इंक्रीज है वो बताएगा। इसको बोलते हैं बेस ईयर। तो बेस ईयर से कंपेयर करके बाकी सारा डाटा बताएंगे। तो मार्च 2018 जो है इसका बेस ईयर है, ध्यान दीजिएगा। Now RBI DPI is published by the central bank on a semi annual basis. देखिए क्या होता है सेमी एनुअल बेसिस, एक साल में जब दो बार होता है ना दोस्तों, या फिर दो से ज्यादा, इसे आप सेमी एनुअल बोल सकते हो। Now RBI DPI comprises of 5 broad parameters. अब देखिए कौन-कौन से पैरामीटर्स के हिसाब से आरबीआई डिजिटल पेमेंट इंडेक्स बनाते हैं, ये भी लिखा है। Payment enablers, demand side factors of payment infrastructure, supply side factors of payment infrastructure, payment performance, consumer centricity. तो ये सब इनके मेजर पैरामीटर्स है, इसी के बेसिस पर ये डिजिटल पेमेंट इंडेक्स प्रिपेयर करते हैं। अगला है Manas reserve has more tigresses than tigers. Manas tiger reserve in Assam में फीमेल टाइगर्स ज्यादा है दोस्तों मेल टाइगर्स। फीमेल टाइगर्स को हम टाइग्रेस भी बोलते हैं, ये बात आपको पता होगा। Now national tiger conservation authority recently एक कैमरा ट्रैपिंग असेसमेंट करवाया था। कैमरा ट्रैपिंग असेसमेंट मतलब रिजर्व में कोने कोने में कैमरास इंस्टॉल करेंगे और कैमरा में जो विजुअल्स आएगा उसके हिसाब से वो एस्टिमेट लगाएंगे कि कितने टाइगर्स हैं, उसमें से कितने मेल है, कितने फीमेल है, उस हिसाब से। तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के हिसाब से मानस टाइगर रिजर्व का टोटल एरिया है 2837.31 स्क्वायर किलोमीटर। उसमें क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट एरिया है 536.22 स्क्वायर किलोमीटर। क्या होता है क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट एरिया? मतलब जहां पे सबसे ज्यादा टाइगर एक्टिविटीज है, तो उधर 52 अडल्ट टाइगर्स है अलोंग विथ 8 कब्स। इसमें से 27 टाइगर्स का जेंडर असर्टेन किया है। वैसे दोस्तों देखिए टाइगर्स का जेंडर असर्टेन करना इतना आसान नहीं है, एक तो कैमरा के थ्रू हो रहा है, तो उस पर 27 टाइगर्स का जेंडर असेस किया है, उसमें से 19 फीमेल्स है और 8 मेल्स है। तो इसका मतलब यह है सेक्स रेशियो फीमेल का ज्यादा है, ठीक है। नाउ इसके अलावा मानस टाइगर रिजर्व में 3220 हॉग डियर है, 2613 एलिफेंट्स है, 1656 wild buffaloes and 1174 गौर और इंडियन बाइसन एंड 804 सांबार डियर है, ठीक है। Now national tiger conservation authority के बारे में रिसेंटली न्यूज में आया था क्योंकि रिसेंटली इंटरनेशनल टाइगर डे हमने ऑब्जर्व किया था। अब मुझे बताइए कब है इंटरनेशनल टाइगर डे? वैसे नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है दोस्तों, under the ministry of environment forest and climate change. Statutory body मतलब क्या होता है? पार्लियामेंट से पास हुआ एक एक्ट से बनने वाला बॉडी या फिर स्टैट्यूट से बनने वाला एक बॉडी को आप स्टैट्यूटरी बॉडी बोल सकते हो। वैसे national tiger conservation authority establish हुआ था 2005 में। 2005 से पहले government tiger task force setup किया था। टाइगर टास्क फोर्स के रिकमेंडेशंस के हिसाब से national tiger conservation authority establish की थी। वैसे टाइगर टास्क फोर्स से ये पता चला टाइगर का पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रहा है करके, ठीक है, इसलिए ये national tiger conservation authority establish किया था। Now it was constituted under enabling provisions of Wildlife Protection Act 1972। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में ऐसे प्रोविजन है दोस्तों, किसी भी एनिमल के कंजर्वेशन के लिए आप मेजर्स ले सकते हो। तो इसी के हिसाब से ये national tiger conservation authority establish किया था for the conservation of tigers. Now Manas national park के बारे में एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है दोस्तों, एक प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व है, एलिफेंट रिजर्व भी है एंड बायोस्फीयर रिजर्व भी है। Very important, Manas national park के पास इतने सारे डेजिग्नेशन है, UNESCO world heritage site, tiger reserve, elephant reserve and a biosphere reserve also. कहाँ पे लोकेटेड है? In the Himalayan foothills in Assam. It is contiguous with the royal Manas national park in Bhutan. देखिए Manas national park in Assam के नॉर्थर्न साइड में रॉयल मानस नेशनल पार्क है भूटान का, उसी के साथ कनेक्टेड है हमारा ये जो नेशनल पार्क है। एंड ये नाम कहाँ से आया? Manas river. Manas river Brahmaputra river के ट्रिब्यूटरी है, ये बात भी आपको पता होगा। तो मानस नेशनल पार्क में और भी कई सारे एंडेमिक वाइल्ड लाइफ है, जैसे कि Assam roofed turtle, his, hispid hare, hare मतलब वाइल्ड रैबिट आप बोल सकते हो, golden langur, pygmy hog etcetera. And it is also famous for its population of wild water buffalo. अगला है MOU to setup a green hydrogen plant. India और इजिप्ट एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है to setup a green hydrogen plant with investments of eight billion dollars and a capacity of two lakh twenty thousand tons annually in the Suez Canal economic zone. देखिए क्या होता है green hydrogen plant? Basically hydrogen produce करने का एक प्लांट। हाइड्रोजन को अलग-अलग तरीके से आप प्रोड्यूस कर सकते हो। इसमें सबसे एनवायरनमेंट फ्रेंडली तरीका है दोस्तों वाटर को स्प्लिट करके। वैसे वाटर मतलब हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन है, वाटर को स्प्लिट करने से आप हाइड्रोजन प्रोड्यूस कर सकते हो। ऐसे जो हाइड्रोजन प्रोड्यूस होते हैं उसे आप क्या बोलते हैं? ग्रीन हाइड्रोजन बोलते हैं। अगर आप फॉसिल फ्यूल से हाइड्रोजन प्रोड्यूस करते हो उसे ग्रे हाइड्रोजन बोलते हैं। तो इसी तरह प्रोडक्शन के हिसाब से हाइड्रोजन को अलग-अलग कलर कोड्स दिया हुआ है, blue hydrogen, grey hydrogen, green hydrogen etcetera etcetera. Now Suez canal के बारे में, सुएज कैनाल एक आर्टिफिशियल सी लेवल वाटरवे है दोस्तों, running north to south across the isthmus of Suez in Egypt to connect the Mediterranean Sea and the Red Sea. ये देखिए दोस्तों, इस्मस मतलब क्या होता है, दो बड़े लैंडमार्क्स को कनेक्ट करने वाला छोटा सा जो लैंड स्ट्रिप है उसे आप इस्मस बोल सकते हो। तो ये इस्मस के थ्रू बनाया है दोस्तों सुएज कैनाल जो है, मैन मेड कैनाल है, बेसिकली मेडिटेरेनियन सी को रेड सी से कनेक्ट करते हैं। और एक सिग्निफिकेंस है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को एशियन कॉन्टिनेंट से सेपरेट भी करता है Suez canal. One of the world's most heavily used shipping lane है दोस्तों। वर्ल्ड ट्रेड का 12% सुएज कैनाल के थ्रू होता है। And the canal is a major source of income for Egypt's economy. Egypt की इकोनॉमी को सबसे ज्यादा सपोर्ट करता है सुएज कैनाल। सुएज कैनाल से इजिप्ट को 5.61 बिलियन यूएस डॉलर्स का रेवेन्यू होता है दोस्तों हर साल। ऑन एन एवरेज मैं बोल रहा हूँ, लास्ट ईयर 5.61 बिलियन यूएस डॉलर्स का रेवेन्यू जनरेट हुआ था इजिप्ट के लिए, ठीक है। इस कनाल 5 बार क्लोज हुआ है दोस्तों हिस्ट्री में। एक बार तो 8 साल के लिए क्लोज हुआ था जब 6 डेज वार हुआ था। ये वार किस किस के बीच में हुआ था आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। फिर नेविगेशन के लिए ओपन हुआ था जून 1975 में। इसके बाद भी कभी-कभी शिप स्ट्रक हो जाता है दोस्तों। वैसे लास्ट टू लास्ट ईयर एक बहुत बड़ा शिप, नाम मैं भूल गया, स्ट्रक हो गया था, जिसकी वजह से करीब एक हफ्ते के लिए सुएज कैनाल बंद हो गया था। वो एक वीडियो के थ्रू भी हमने आपको बताया था। अगला है under two coalition. Global warming को चेक करने के लिए पंजाब गवर्नमेंट एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है and they became the member of global network called under two coalition. Under two coalition क्या है दोस्तों? It is a global community of state and regional governments committed to ambitious climate action in line with the Paris agreement. तो ध्यान दीजिएगा, ये कंट्रीज के बीच में एग्रीमेंट नहीं है, कंट्रीज के अंदर जो स्टेट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स है उनका एक कम्युनिटी है जिनका ऑब्जेक्टिव है CO2 and other green house gas emissions को कट डाउन करना in line with Paris agreement. तो पेरिस एग्रीमेंट में ऑलरेडी कंट्रीज के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है कि हम एवरेज राइज ऑफ टेम्परेचर को 2 डिग्री सेल्सियस के अंदर कंटेन करेंगे, हो सके तो 1.5 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। पर देखिए जिस हिसाब से आज ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हो रहा है उस हिसाब से लग नहीं रहा है हम 2 डिग्री सेल्सियस के अंडर कंटेन कर पाएँगे। मैं पूरी दुनिया की बात कर रहा हूँ और इसके लिए डेवलप्ड कंट्री सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबल है दोस्तों। वैसे पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड के बारे में, क्लाइमेट चेंज के बारे में, ये एग्रीमेंट के जो प्रोविजंस के बारे में अलग-अलग वीडियोस ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है। वैसे लास्ट ईयर जब ग्लासगो स्कॉटलैंड में ये कॉन्फ्रेंस हुआ था ना, COP, conference of parties, United Nations framework on convention on climate change का, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अटेंड किए थे, तो तब हमने अलग-अलग वीडियोस के थ्रू आपको बताया था क्या-क्या बातें हो रही है इंडिया की तरफ से, क्या-क्या टारगेट्स है। वैसे इंडिया का एक टारगेट है 2070 तक हम नेट जीरो एमिशंस अचीव करेंगे। नेट जीरो एमिशंस मतलब जितना CO2 हम एमिट करेंगे उतना हम अब्जॉर्ब भी करेंगे, ठीक है। तो 2070 तक हमारा टारगेट है, जो भी है। नाउ India is also among the high risk countries as it ranked 7th in the Global Climate Risk Index 2021. Global Climate Risk Index 2021 recently release हुआ था, उसमें India one of the high risk countries है दोस्तों। मतलब बहुत ज्यादा green house gas emissions India से भी हो रहा है। इंडिया का रैंक है सेवेंथ, ठीक है। नाउ वैसे ये जो अंडर टू कोalition के बारे में, इसमें 221 स्टेट्स और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स है 43 कंट्रीज का, ठीक है। And it brings together over 221 governments representing more than 1.3 billion people and 43% of global economy. ये 221 गवर्नमेंट्स मतलब क्या है, अलग-अलग स्टेट एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स है, ठीक है। Now the under two MOU brings together ambitious states and regions willing to make a number of key commitments. तो देखिए जब ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग आप साइन करते हो, जैसे कि अभी पंजाब ने साइन किया, तो अलग-अलग कमिटमेंट्स हैं जिसे आपको अचीव करना है। देखिए इसमें एक मेजर प्रोविजन है दोस्तों, all signatories agree to reduce their greenhouse gas emissions 80 to 95%, 80 to 95% तक greenhouse gas emissions को कट डाउन करना है 2050 तक, या फिर limit to 2 metric tons CO2 equivalent per capita, ठीक है। मतलब या तो 80 टू 95% तक ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को रिड्यूस करना है, या फिर CO2 जो एमिशंस है पर कैपिटा 2 मेट्रिक टन तक लेके आना है। पर कैपिटा मतलब पॉपुलेशन के हिसाब से। Final news, robots turn teachers in Hyderabad. देखिए Indus international school in Hyderabad एक टीचिंग रोबोट को इंट्रोड्यूस किया है दोस्तों। ये देश में पहली बार हो रहा है as part of its collaborative learning model. और ये रोबोट्स का नाम है ईगल रोबोट्स, ये आप ध्यान दीजिएगा। Already 21 highly interactive eagle robots deploy किया हुआ है 3 इंडस स्कूल्स में, हैदराबाद में, बेंगलुरु में एंड पुणे में। तो बेसिकली ये रोबोट क्लास 5 से लेके क्लास 11 तक बच्चों को पढ़ाएंगे in a classroom along with the teacher and also in a stand alone mode. तो टीचर के साथ भी होगा और अकेला भी ये क्लास ले सकते हैं। तो ये जो रोबोट्स है 30 डिफरेंट लैंग्वेजेस में क्लासेस ले सकते हैं, बच्चों का डाउट्स क्लैरिफाई कर सकते हैं। बच्चे अगर सवाल पूछेंगे तो ये जो रोबोट्स है ये जवाब भी देंगे। तो दोस्तों दैट्स इट। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.